दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे इस anvira education के youtube channel पर और मैं sampat liler आप सभी के लिए यहाँ पर जो है इस वीडियो के अंदर IA vacancy के रिजल्ट को लेकर एक अपडेट लेकर हाजिर हो चुका हूँ। आपके कंटिन्यूसली जहाँ पर ट्विटर के ऊपर मैसेज, अ, जो है ट्रांसफर किए जा रहे हैं कि इसका रिजल्ट कब तक आएगा। जैसा कि इससे पहले भी आपको पता होगा कि आलोक राज जी के द्वारा 25 मार्च तक इस रिजल्ट को जो है जारी करने को लेकर ट्वीट किया गया था, लेकिन अभी तक इसको लेकर कोई ऑफिशियली वापस अपडेट नहीं आई है। तो ये डॉक्टर भागचंद जी बगाल है, ठीक है, आर एस है आपका, आ, आपने इनको टैग करके बार बार जो इनको सवाल डाले थे इन पर इनका जो है यहाँ पर बहुत शानदार एक अपडेट मिला है। तो देखिए, कई अभ्यर्थी यह पूछ रहे हैं कि IA result, IA का जो रिजल्ट है निकालने के लिए चुनाव आयोग से permission ले ली है क्या। तो इसको लेकर इन्होंने कहा है कि आप सभी साथियों को अवगत कराना चाहूंगा कि इलेक्शन कमीशन से अनुमति की प्रक्रिया निम्न चरणों से होकर गुजरी। इन्होंने सारी चीजें बताई है कि एक अनुमति मिलने के दौरान हमें कितने प्रोसीजर से गुजरना होता है। अनुमति हेतु डीएपी को निवेदन करना होता है, डीओपी से प्रकरण अनुशंसा के लिए यहाँ पे मुख्य सचिव महोदय की अध्यक्षता में गठित समिति में भिजवाना जाता है। फिर मुख्य सचिव महोदय की समिति द्वारा एमसीसी में शिथिलन की अनुशंसा की जाती है। फिर प्रकरण इलेक्शन डिपार्टमेंट जयपुर को भेजा जाता है। इसके बाद इलेक्शन डिपार्टमेंट राजस्थान उपयुक्त पाए जाने पर प्रकरण को या तो अपने स्तर पर निस्तारित कर देता है या अनुमति के लिए इलेक्शन कमीशन इंडिया को भेज देता है। ईसीआई से अनुमति मिलने पर इसको चैनल से सूचना आती है और अनुमति प्राप्त करने के लिए यह प्रक्रिया है कि अतः आप समझ गए होंगे कि प्रक्रिया कितनी लंबी है। और फिर मशीनरी की पहली प्राथमिकता शांतिपूर्ण, निष्पक्ष और स्वतंत्र चुनाव संपन्न कराना है। और इसको लेकर इनके द्वारा यहाँ पर इस चीज को स्पष्ट किया गया है कि अभी तक इसको लेकर कोई अनुमति नहीं मिली है, तो इस वजह से अभी तक अपन अब जो कल का जो टारगेट लेके चल रहे थे कि 25 तक, मतलब, अ, परसों तक जो टारगेट लेके चल रहे थे कि 25 तक इसका रिजल्ट आ जाएगा, तो वो यहाँ पर बहुत रेयर चांस बन रहे हैं। जैसा कि कहा था आपको कि 23 तारीख तक जो रिजल्ट आना होगा तो वो आ जाएगा। इसके बाद 24 और 25 का यहाँ पर अवकाश के कारण ये रिजल्ट आना बहुत ही मुश्किल है। और अभी तक इनके द्वारा ये स्थिति क्लियर नहीं की गई है कि ये अभी जो फाइल है वो किस चरण पर है। इसको लेकर भी हम कंटिन्यूसली जो है ट्वीट डालेंगे कि भाई हमें ये भी पता चले कि ये अभी किस चरण में है। वैसे जिन्होंने अभी तक टाइपिंग शुरू नहीं की है तो वो अपनी टाइपिंग शुरू कर दें, अगर आपके नंबर 70 प्लस हो रहे हैं S C S T candidate से अगर आप हैं तो ठीक है, तो आप अपने टाइपिंग को शुरुआत कर दें, अपनी टाइपिंग को कंटिन्यू रखें, क्योंकि इनके रिजल्ट आने के बाद में आपको एक या डेढ़ माह बाद आपका टाइपिंग जो है वो कंडक्ट करवा लिया जाएगा। अगर इसके अलावा भी अगर आपका कोई भी डाउट है, आपका कोई सवाल है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर लिख दीजिएगा। और ये वीडियो आपको अच्छी और हेल्पफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।